Students, today discussion topic is phylum platyhelminthes. Platy का मतलब होता है फ्लैट और हेलमिन्थीस कहते हैं वर्म को। So it's called flat worm animals. जो फ्लैट वर्म एनिमल्स हैं इनकी बॉडी जो होती है वो डॉर्सो वेंट्रली फ्लैटेंड होती है, यानी ज़ाहरी और बातनी तौर पर चिपटी होती है। इनको हम ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स कहते हैं क्योंकि इनमें बॉडी की जो थर्ड लेयर है वो डेवलप हुई और उस बॉडी की थर्ड लेयर का नाम है मीजोडर्म। मीजो कहते हैं मिडल को और डर्म लेयर को। सो, ये जो लेयर है ये दरमियान में पाई जाती है, ये एक्टो और एंडोडर्म के दरमियान में पाई जाती है, ये एक्टो और एंडोडर्म को सेपरेट करती है। अब मीजोडर्म से जो कुछ टिश्यूज़ हैं वो डिराइव हुए और उन टिश्यूज़ को हम कहते हैं पेरेन्काइमा टिश्यू। अब पेरेन्काइमा टिश्यूज़ जो हैं या पेरेन्काइमा सेल्स जो हैं वो ओरिजिनेट तो हुए मीजोडर्म से, ये मीजोडर्म से ओरिजिनेट हुए। अब इससे ओरिजिनेट तो होते हैं तो ये बॉडी में पाए कहाँ पर जाते हैं? तो पेरेन्काइमा सेल या पेरेन्काइमा टिश्यू जो हैं ये बॉडी में वहाँ पहुँच जाते हैं जहाँ पर भी कोई खाली जगह इन्हें नज़र आती है और उस खाली जगह को भर देते हैं, उस खाली जगह को पुर कर देते हैं। तो पेरेन्काइमा टिश्यू जो है वो खाली जो जगह होती है, जो स्पेस होती है बॉडी के अंदर, उसको फिल करते हैं, जैसे टिश्यूज़ हैं, आर्गन्स हैं और बॉडी वॉल है। इसी वजह से हम इनको एसिलोमेट कहते हैं, यानी ऐसे एनिमल जिनमें सिलोम प्रेजेंट नहीं होती, ए यानी विदाउट। सो इनमें सिलोम जो प्रेजेंट नहीं होती, क्यों नहीं होती? क्योंकि जो बॉडी के अंदर जितनी भी स्पेस होती है, जो खाली कोई जगह बॉडी के अंदर प्रेजेंट होती है, वो पेरेन्काइमा जो टिश्यूज़ हैं वो उस खाली जगह को फिल कर देते हैं, भर देते हैं। That's why it's called acoelomate. अब इनमें जो सिमेट्री होती है वो बायलैटरल होती है। बायलैटरल सिमेट्री ऐसे एनिमल जिनकी जिनका इंटीरियर और पोस्टीरियर एंड होता है, ऐसे एनिमल जिनका इंटीरियर और पोस्टीरियर एंड होता है, जिनका लेफ्ट और राइट साइड होती है, जैसे हम लोग हैं, जैसे इंसान हैं, तो इन हमारी जो सिमेट्री है वो भी बायलैटरल है। इनकी बॉडी जो है वो अनसेगमेंटेड होती है। ये है ये जो वर्म है इनकी बॉडी सेगमेंट्स में, पार्ट्स में डिवाइड नहीं होती, बल्कि अनसेगमेंटेड होती है। जो ज़्यादातर Platyhelminthis हैं ये पैरासाइट होते हैं, पैरासाइट होते हैं। पैरासाइट्स के अब दो किस्म है, या तो ये एंडोपैरासाइट्स होते हैं या फिर फ्री लिविंग होते हैं। अब एंडोपैरासाइट्स ऐसे पैरासाइट्स जो होस्ट की बॉडी के अंदर जाकर रहते हैं और उनसे खुराक, अपने न्यूट्रिएंट्स जो हैं वो हासिल करते हैं और बदले में उनको नुकसान वगैरह पहुंचाते हैं और कुछ नहीं भी पहुंचाते।
अब इनका जो साइज़ होता है वो तकरीबन वन मिलीमीटर से पच्चीस मीटर तक होता है। नेक्स्ट है कि डाइजेस्टिव सिस्टम। इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ब्रांच सैक पर मुश्तमिल होता है। ब्रांच, इनका जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो ब्रांच टाइप होता है। इनका, इनकी जो गट होती है वो कंप्लीट नहीं होती, यानी इनका डाइजेस्टिव सिस्टम वेल डेवलप नहीं होता। इनमें इनकम्प्लीट गट जो है वो प्रेजेंट होती है और इसके जो बाज़ मेंबर हैं उनमें गट प्रेजेंट ही नहीं होती और उनका नाम है कैस्टोड्स। नेक्स्ट है एक्सक्रीटरी सिस्टम। सो इसमें जो एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है वो प्रोटोनेफ्रेडियल टाइप होता है, यानी ब्रांच ट्यूब्यूल होती हैं इसकी बॉडी पे, ब्रांच्ड ट्यूब्यूल्स होती हैं जिनका एंड जो होता है वो बल्ब लाइक होता है। ये जैसे ये बल्ब नुमा होता है इनका एंड जो होता है, और उस बल्ब को हम फ्लेम सेल्स बोलते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम है वो प्रोटोनेफ्रेडियल टाइप होता है। इसका जो रोल जो है वो एक्सक्रीशन में होता है और उसके अलावा इनका रोल जो है वो ऑस्मो रेगुलेशन में होता है। अब नेक्स्ट है नर्वस सिस्टम। Platyhelminthis पहले एनिमल्स हैं जिनमें वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम जो है वो मौजूद होता है। वो नर्वस सिस्टम किस फॉर्म में होता है? नर्व्स की फॉर्म में होता है और गैंग्लिया की फॉर्म में होता है। नेटवर्क होता है, एक जाल बना हुआ होता है नर्व्स का और गैंग्लिया का। नर्व्स होते हैं या फिर गैंग्लिया होता है। गैंग्लिया हम कहते हैं जो सेल बॉडीज़ होती हैं, सेल बॉडीज जो होती हैं न्यूरॉन्स की, उन्हें गैंग्लिया कहा जाता है। सो हम कह सकते हैं कि इनमें थोड़ा समवट सेफलाइजेशन भी होती है। सो ये पहले एनिमल हैं जिनमें ब्रेन की डेवलपमेंट जो है वो होना स्टार्ट हुई। इनमें सेंस ऑर्गन भी प्रेजेंट होता है, तो वो कहाँ प्रेजेंट होता है? वो इसकी इंटीरियर एंड में प्रेजेंट होता है। इनमें रिस्पायरेटरी और सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो एब्सेंट होता है, वो प्रेजेंट नहीं होता। अब इनमें मूवमेंट कैसे होती है? सो हमने स्टार्ट पे देखा कि जो Platyhelminthis है या, या तो ये, ये ज़्यादातर पैरासाइट है, कुछ पैरासाइट जो हैं वो एंडो है और कुछ हैं फ्री लिविंग है। अब जो एंडो पैरासाइट्स हैं इनकी जो मूवमेंट होगी वो क्या होती है? रिस्ट्रिक्टेड होती है, वो महदूद होती है। जबकि जो फ्री लिविंग है इनकी जो मूवमेंट होती है वो ये मोटाइल होते हैं। तो ये मूव कैसे करते हैं? होते मोटाइल हैं, तो ये मूव कैसे करते हैं? तो ये अपने सीलिया की मदद से मूव करते हैं। इनकी बॉडी के गिर्द सीलिया होते हैं। सीलिया फाइन स्मॉल स्ट्रक्चर है, fine hair like structure present outside the body.
अब इनमें रिप्रोडक्शन कैसे होती है? तो इनमें जो रिप्रोडक्शन है वो सेक्सुअल भी होती है और एसेक्सुअली भी होती है। फर्स्ट हम देखते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सो इनमें जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो बाय फिशन होती है। अब फिशन जो है वो दो तरह से होती है, या तो ट्रांसवर्स या फिर लॉन्गिट्यूडनल। अगर तो हो लॉन्गिट्यूडनल फिशन तो दरमियान से बॉडी जो है वो कट हो जाती है। जब दरमियान से बॉडी कट हो जाएगी तो इसके दो पार्ट्स बन जाएंगे। अब ये वाला पार्ट जो है वो अपने जैसा पार्ट जो है वो बना लेगा और इस साइड वाला जो है वो अपने जैसा जो है वो दोबारा से बना लेगा। इसको हम कहेंगे लॉन्गिट्यूडनल फिशन। सेकंड होती है फिशन ट्रांसवर्स फिशन। ट्रांसवर्स इसमें बॉडी जो है वो मिडल से मिडल से क्या होती है, कट हो जाती है। जब बॉडी मिडल से कट हो जाएगी तो जो नीचे वाला पार्ट है वो अपने ऊपर वाला जो है वो बना लेगा और जो ऊपर वाला पार्ट है वो अपना नीचे वाला दोबारा से पार्ट बना लेगा। तो इसे हम कहेंगे ट्रांसवर्स फिशन। अब नेक्स्ट है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। ये जो है ये हर्माफ्रोडाइट होती हैं, यानी ये जो स्पीशी है ये हर्माफ्रोडाइट है, यानी मेल और फीमेल जो गैमेट्स हैं वो एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। मेल और फीमेल सेक्स ऑर्गन एक ही बॉडी में प्रेजेंट होते हैं। इसकी जो कुछ फॉर्म है उनमें लार्वा जो है वो प्रेजेंट होता है। सो नेक्स्ट हम देखेंगे इसकी क्लासिफिकेशन। तो इसको चार क्लासेस में डिवाइड किया गया है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।